Hello student, welcome to college book. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि conicoid का जो सेंटर है उसको हम कैसे निकालते हैं। तो how to find centre of conicoid. तो यहाँ पर हमारे पास conicoid की इक्वेशन दी है और इस इक्वेशन का यूज करके हमें उसके सेंटर निकालने हैं, मीन्स एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर आपको समझ में आता है कि हम कैसे किसी भी conicoid इक्वेशन या जो शांकवज है उस शांकवज की इक्वेशन के सेंटर हम कैसे निकालते हैं तो वीडियो को लाइक कर देना। तो स्टार्ट करते हैं। आप देखो ये जो है इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था इसकी जो मेथड है कि इक्वेशन शांकवज की जो इक्वेशन है या conicoid की जो इक्वेशन है उसका सेंटर हम कैसे निकालते हैं, इसकी मेथड हमने पहले वाले वीडियो में देखी थी। अगर किसी ने वो वीडियो अभी चेकआउट नहीं किया तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, तो आप वहां से चेकआउट कर लेना। अभी इसको देखो, इसको निकालने की दो मेथड होती हैं, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे फर्स्ट मेथड और अगले वाले वीडियो में हम देखेंगे इसकी सेकंड मेथड। तो आपको जो बेस्ट लगे दोनों में से वो मेथड यूज कर सकते हो। तो आज हम देख रहे हैं फर्स्ट मेथड। तो देखो यहाँ पर हमारे पास इक्वेशन है किसकी, conicoid की इक्वेशन। तो conicoid की इक्वेशन को डिनोट करते हैं एफ एक्स वाई जेड। तो ये इक्वेशन आ गई अपने पास क्या, three x square plus five y square plus three z square plus two z x minus two x y plus two x plus twelve y plus ten z plus twenty equal में जीरो, ठीक है। यहाँ पर देखो ये अपने पास हो गया एक्स वाई और जेड, ये निकलता है किसमें, जो इक्वेशन बनती है अपने पास टू एफ यू, ये हो जाएगा टू जी वाई, और हमारे पास जेड वाली जो टर्म आती है जो जी एच से डिनोट करते हैं वो यहाँ पर गिवन नहीं है, that mean H की वैल्यू क्या है, जीरो है, ठीक है। ये अपने पास two u x, two v y, two w z and ये ट्वेंटी कितना है, डी है, ठीक है। तो हमने सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो इक्वेशन है अपने पास इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन फर्स्ट को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect x, with respect y and with respect z. तो सबसे पहले हम इसका करते हैं del f upon del x, means x के रिस्पेक्ट में इक्वेशन फर्स्ट का डिफ्रेंशिएट। तो यहाँ से हो जाएगी कितनी, सिक्स एक्स, ये जीरो जीरो यहाँ से आ जाएगा क्या, टू जेड माइनस का टू वाई, ठीक है, और ये आ जाएगा प्लस का टू इक्वल जीरो। ठीक, अब हम करेंगे इक्वेशन फर्स्ट का ही y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट, तो del f upon del y, ये कितना हो जाएगा टेन वाई, यहाँ से आ जाएगा माइनस का टू एक्स और इधर आ जाएगा जेड अपने पास है नहीं तो जीरो प्लस में अगली इक्वेशन आ जाएगी टू ट्वेल्व बाय ट्वेल्व, ठीक है। या फिर एक सेकंड देना है ना, कहीं मैंने two Z X two X Y लिखना भूल गए है ना, माइनस टू एक्स वाई और साथ में आएगा minus two X Y two Z X two X two Z X और टू वाई जेड, एक टर्म रह गई बीच में, यहाँ हो जाएगा प्लस टू वाई जेड, ये यहाँ पर छूट गई प्लस टू वाई जेड, ठीक है ना, टू वाई जेड। तो यहाँ से ये और आ जाएगा क्या, टू जेड प्लस में ट्वेल्व इक्वल में जीरो। अब हम करेंगे del F upon del Z, del F upon del Z, तो ये हो जाएगा सिक्स जेड प्लस का टू एक्स प्लस का टू वाई और वहाँ से आ जाएगा प्लस का टेन इक्वल में जीरो। ये इक्वेशन आ गई सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। अब देखो इन तीनों इक्वेशन का यूज करके हम निकालेंगे क्या, एक्स वाई एंड जेड की वैल्यू। तो तीनों इक्वेशन को लिख लेते हैं। पहली इक्वेशन में से देखो कॉमन आ रहा है यहाँ पर टू, तो टू कॉमन लेके उधर कैंसिल आउट कर देते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा क्या थ्री एक्स, ये हो जाएगा प्लस का जेड है तो मैं पहले वाई की टर्म लिख लेती हूँ, तो ये आ जाएगा माइनस का वाई प्लस का जेड, और टू जो है कॉमन लिया तो वन उस साइड जाके हो जाएगा हमारे पास कितना, वन हो जाएगा। ये आ गई इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इस इक्वेशन को सोल्व करते हैं तो यहाँ से भी हमारे पास टू कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ से देखो माइनस का फाइव एक्स, टू है तो यहाँ से सिर्फ माइनस का एक्स बचेगा, माइनस एक्स यहाँ से कॉमन लेंगे तो प्लस का फाइव वाई और इधर यहाँ से आ जाएगा प्लस का जेड। अब ट्वेल्व में से टू कॉमन ले लिया तो सिक्स, और ये इधर जाके कितना हो जाएगा माइनस का सिक्स, माइनस सिक्स। अब इसमें से वापस से टू कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा देखो एक्स, इधर आ जाएगा कितना प्लस का वाई, इसमें आ जाएगा प्लस का थ्री जेड और यहाँ बचेगा फाइव, ये उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस का five. Equation third, equation four. अब देखो इक्वेशन सेकंड, थर्ड और फोर्थ, इन तीनों इक्वेशन का यूज करके हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। तो उन तीनों को मैं अभी लिख लेती हूँ। तो यहाँ से देखो इक्वेशन आ गई अपने पास तीन, पहली है सेकंड इक्वेशन है थ्री एक्स माइनस का वाई प्लस का जेड इक्वल में आ गया वन। अब देखो एक्स नेगेटिव है तो एक्स को अगर हम पॉजिटिव करना चाहिए तो चलो कोई दिक्कत नहीं, नेगेटिव भी रख सकते हैं। अगर आप इसको पॉजिटिव करना चाहो तो पूरी टर्म को बोथ साइड क्या कर सकते हो, नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। प्लस का फाइव वाई प्लस का जेड इक्वल में आ गया माइनस का सिक्स, यहाँ से आ जाएगा एक्स प्लस वाई प्लस का थ्री जेड इक्वल में माइनस का five. Equation third, fourth and fifth.
अब देखो हमें ये दोनों में नेगेटिव नेगेटिव है, नेगेटिव और पॉजिटिव है, तो इक्वेशन फोर्थ और यूज कर लेते हैं from, from equation four and five. तो फोर और फाइव से आ जाएगी हमारे पास minus x plus five Y plus का जेड बराबर माइनस सिक्स। इक्वेशन फाइव है एक्स प्लस वाई प्लस का थ्री जेड माइनस का फाइव। इक्वेशन हमने फोर लिख दी, इक्वेशन नंबर फाइव, दोनों को देखो कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा क्या सिक्स वाई और यहाँ से आ जाएगा फोर जेड इक्वल में कितना आ जाएगा माइनस का इलेवन। इक्वेशन नंबर फाइव से सिक्स आ गई। अब सेम हमें वाई जेड की इक्वेशन बनानी पड़ेगी, मीन्स हम यूज कर सकते हैं क्या equation number third and four, या चाहे तो हम equation number third and fifth use कर सकते हैं। <clears throat> अब देखो जब हम इक्वेशन थर्ड और फिफ्थ यूज करेंगे तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, x को सेम करने के लिए इस इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करना है, या आप इन दोनों को यूज करो ताकि हमें नेगेटिव नहीं करना पड़ेगा, ऑलरेडी माइनस में है x, तो हम यूज कर लेंगे क्या from, from equation third and four. अब इक्वेशन फोर जो है उसको मैं मल्टीप्लाई कर रही हूँ किससे, थ्री से, दोनों को इक्वल करने के लिए हम ऐसा कर रहे हैं। तो इक्वेशन थर्ड है थ्री एक्स, मैं उधर लिख देती हूँ, यहाँ से हमारे पास इक्वेशन थ्री है थ्री एक्स माइनस का वाई प्लस का जेड इक्वल में वन। अब इक्वेशन जो फोर है इस इक्वेशन फोर को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से ताकि एक्स और एक्स क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। तो माइनस थ्री एक्स प्लस में फिफ्टीन वाई प्लस में थ्री जेड और इक्वल में माइनस है तो एटीन। यहाँ से आ जाएगा, देखो दोनों नेगेटिव कैंसिल आउट हो गए, यहाँ से आ जाएगा अपने पास फोर्टीन वाई, यहाँ से आ जाएगा प्लस फोर वाई और इधर कितना आ जाएगा माइनस का सेवनटीन, सेवनटीन आ गया। अब देखो इन दोनों इक्वेशन में वाई जेड और इसमें भी वाई, सॉरी जेड है, वाई जेड है। अब हम क्या करेंगे, देखो इसमें अपने पास जो सिक्स है और ये इक्वेशन सेवन, इक्वेशन सिक्स में जेड और उसमें भी जेड दोनों सेम है, तो यहाँ से हम सीधा वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो क्या करेंगे, from equation six and seven, equation six और सेवन का यूज करेंगे तो यहाँ से इक्वेशन फोर, इक्वेशन नंबर सेवन है अपने पास fourteen Y plus four Z equal में माइनस का सेवनटीन, और इक्वेशन नंबर सिक्स क्या है, सिक्स वाई, सिक्स वाई प्लस का फोर जेड इक्वल में है माइनस का इलेवन। अब देखो यहाँ पर अपने पास ये दोनों क्या है, पॉजिटिव पॉजिटिव, जो कि कैंसिल आउट नहीं होंगे, तो हम क्या करेंगे इक्वेशन सेवन में से माइनस कर देंगे क्या इक्वेशन सिक्स। आप चाहो तो इक्वेशन सिक्स में से सेवन कैसे भी लिख सकते हो दोनों का ना, कोई दिक्कत नहीं है।
तो यहाँ से हम क्या करेंगे, नेगेटिव नेगेटिव एंड पॉजिटिव हो जाएगा ये, ठीक है, दोनों कैंसिल आउट। यहाँ से कितना आ जाएगा, 14 में से अपने पास 6 है तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, एट वाई इक्वल में कितना आ जाएगा, यहाँ से 17 में से 11 गया तो यहाँ से बच जाएगा अपने पास 6, ठीक है। अब हम निकालते हैं y की वैल्यू, तो y कितना आ जाएगा, नेगेटिव 6 बचेगा तो नेगेटिव और इधर पॉजिटिव, तो नेगेटिव 6 अपॉन एट, वैल्यू कितनी आ गई, ये आ जाएगा थ्री बाय फोर। तो, तो यहाँ से हमारे पास देखो आ, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये हमने भी चेंज किया तो इधर जाके नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास क्या, 19, ठीक है। अब 19 में से हम 11 गया तो ये बचेगा 8, यहाँ से जो कि नेगेटिव 8 है, नेगेटिव 8, 8 इधर है और 8 है अपने पास, तो माइनस का 8। यहाँ से हमारे पास फिर वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा y बराबर माइनस का 1, ठीक है। Y की वैल्यू आ गई माइनस वन। अब हम निकालेंगे किसकी, x और z की। तो y की वैल्यू हम पुट कर देते हैं किसमें, इक्वेशन नंबर सिक्स में रख लो। तो इक्वेशन सिक्स में हम वैल्यू रखेंगे, तो जब इक्वेशन सिक्स में वैल्यू पुट करें तो यहाँ से हमारे पास इक्वेशन y का मान बन जाएगा क्या, ये आ जाएगा six into minus one plus four z equal में माइनस का इलेवन। तो यहाँ से आ जाएगा, देखो सिक्स है तो फोर जेड उधर जाएगा माइनस इलेवन प्लस का सिक्स, तो यहाँ बच जाएगा अपने पास माइनस का फाइव, तो जेड कितना आ जाएगा minus five by four. Z की वैल्यू कितनी आ गई माइनस फाइव बाई फोर। अब हमारे पास y की टर्म भी आ गई और z दोनों की वैल्यू निकालने के लिए हम यूज कर लेंगे कौन सी, इक्वेशन नंबर फाइव। तो इक्वेशन फाइव में हम करेंगे फ्रॉम इक्वेशन फाइव, तो इक्वेशन फाइव से निकाल सकते हैं क्या, x y कितना है माइनस वन और प्लस z कितना है माइनस का फाइव बाई फोर और इंटू थ्री इक्वल में माइनस का फाइव। तो यहाँ से आ जाएगा अपने पास x, इसका अगर हम एलसीएम लें तो माइनस का फोर माइनस का फिफ्टीन अपॉन फोर इक्वल में माइनस का फाइव, तो x आ जाएगा कितना, ये हो जाएगा नाइनटीन अपॉन फोर, तो इधर करेंगे minus plus nineteen upon four, तो x कितना आ जाएगा minus twenty plus nineteen upon four, तो x का मान आ गया अपने पास माइनस वन अपॉन फोर। तीनों की वैल्यू आ गई x y and z। तो यहाँ से हमारे पास देखो x y और z तीनों की वैल्यू कितनी आ गई, x है कितना minus one upon four, y कितना है माइनस वन एंड z कितना है माइनस फाइव बाई फोर। ये क्या आ गए हमारे पास conicoid of centre. तो किसी भी conicoid के हमारे पास सेंटर हम इस मेथड से निकाल सकते हैं। ये थी मेथड फर्स्ट, जिसमें सीधा क्या करना है, इक्वेशन का डिफ्रेंशिएट करना है और फिर हमें तीन वैल्यू इक्वेशन मिल जाएंगी, तीनों इक्वेशन का यूज करके हम उसके सेंटर निकाल सकते हैं। तो अगर ये मेथड आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करना ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you for watching.